Mangala Vidya Mandir के सभी छात्रों को आपकी हिंदी की शिक्षिका शालिनी का नमस्कार। मैं आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। बच्चों, आज हम करेंगे अपने पाठ नंबर सात, जो कि एक गीत है, साथी हाथ बढ़ाना का अभ्यास कार्य। तो आप भी मेरे साथ page number forty four open कर लो और ध्यान से सुनो। पहला अभ्यास कार्य है गीत से। इस गीत की किन पंक्तियों को तुम अपने आसपास की ज़िंदगी में घटते हुए देख सकते हो? तो बच्चों, इसका उत्तर है कि गीत के प्रथम चरण की पंक्तियों को हम अपने जीवन में घटित होते हुए देख सकते हैं। लेखक ने इन पंक्तियों में सब लोगों और मजदूरों को संबोधित करते हुए इस प्रकार कहा है, अगर हम अपने जीवन में कंधे से कंधा मिलाकर चलें तो जीवन की हर कठिनाई मामूली प्रीत हो, प्रतीत होगी। अब दूसरा प्रश्न है, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने शीश झुकाया। साहिर ने ऐसा क्यों कहा है? लिखो। साहिर जी यानी कि साहिर लुधियानवी जी जो कि राइटर हैं, इन पंक्तियों के माध्यम से मनुष्य के साहस व हिम्मत को दर्शाया है। उनके अनुसार यदि मनुष्य ने मुश्किल कार्यों को सिर्फ़ इसलिए छोड़ दिया होता कि वो असंभव थे तो कभी मनुष्य ने विजय प्राप्त नहीं की होती, कभी जीत हासिल नहीं की होती। आज उसकी हिम्मत से ही असंभव कार्य संभव हो सके हैं। अब तीसरा है, गीत में सीने और बाहों को फौलादी क्यों कहा गया? फौलादी मीन्स स्ट्रॉन्ग। सीने को फौलादी इसलिए कहा गया है क्योंकि सीना मनुष्य की मजबूरी इच्छा, मज़बूत इच्छा शक्ति को दिखाता है। जब वह मेहनत करता है तो सारी मुसीबत पहले इसी सीने पर लेता है और मुसीबतों को अडिग होकर सहता है। बाहों को फौलादी इसलिए कहा गया है क्योंकि इन्हीं बाहों के सहारे वो मुश्किल से मुश्किल कार्यों को सफल करने में सफल होता है। बाहों के द्वारा ही उसने पहाड़ों के सीने में सुराख किए हैं और रास्ते बनाए हैं। इन्हीं बाहों ने फौलाद जैसे पहाड़ों को तोड़ दिया है। ठीक है बच्चों? और बच्चों जो अब ये जो नेक्स्ट इसकी एक्सरसाइज है गीत से आगे, ये हम नहीं करेंगे क्योंकि एक्टिविटी है, ये बातचीत करके ही हो सकती है। तो हम या तो किसी इंटरेक्शन सेशन में करेंगे या स्कूल ओपन होने के बाद। नेक्स्ट बच्चों 45 पेज पे है कहावतों की दुनिया। अकेला चना पहाड़ नहीं फोड़ सकता, एक और एक मिलकर ग्यारह होते हैं। तो बच्चों ये है कहावत यानी कि मुहावरा, ठीक है। तो ऊपर लिखी कहावतों का अर्थ गीत की किन पंक्तियों से मिलता जुलता है? तो जो गीत में जो जो पंक्तियाँ हैं उनमें उनसे ये कहावत कहाँ कहाँ मिलती है ये मैं आपको बताऊंगी।
कि एक अकेला थक जाएगा मिलकर बोझ उठाना से लेकर हम चाहें तो चट्टानों में पैदा कर दे राहें, साथी हाथ बढ़ाना। तो बच्चों, इस पंक्ति से ये लाइन मिलती है, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता। और दूसरा है, एक और एक मिलकर ग्यारह होते हैं, ये मिलती है इस पंक्ति से, एक से एक मिले तो कतरा बन जाता है दरिया, यहाँ से लेकर एक से एक मिले तो इंसान बस में कर ले किस्मत। इस फुल जो स्टेंजा है, ये गद्यांश है, उससे ये पंक्ति जो है, ये जो कहावत है, ये मिलती है। अब नीचे देखेंगे ख, इन दोनों कहावतों का अर्थ कहावत कोश में देखकर समझो और वाक्य के संदर्भ में उनका प्रयोग करो। अकेला व्यक्ति कठिनाई से नहीं लड़ सकता, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता, अकेला व्यक्ति कठिनाई से नहीं लड़ सकता। श्याम ने राम को समझाया कि अगर दोनों मिलकर परीक्षा की तैयारी करेंगे तो सफलता अवश्य मिलेगी, क्योंकि अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता। तो इसको हमने ऐसे वाक्य में प्रयोग किया। अब नेक्स्ट है, एकजुटता में ही शक्ति होती है। यह है एक और एक मिले मिलकर ग्यारह होते हैं का जो है अर्थ। यदि हम सब मिलकर प्रयास करें तो इस चट्टान को काट सकते हैं, क्योंकि एक और एक ग्यारह होते हैं। अब बच्चों नेक्स्ट एक्सरसाइज है, नीचे नीचे हाथ से संबंधित कुछ मुहावरे दिए गए हैं, उनके अर्थ समझो और प्रत्येक मुहावरे से वाक्य बनाओ। हाथ को हाथ ना सूझना, तो बच्चों इसका अर्थ है अंधेरा होना। रात को लाइट चली जाने पर हाथ को हाथ नहीं सूझ रहा था। दूसरा है हाथ साफ करना, मतलब चोरी करना। मेरी नज़र हटते ही चोर ने मोबाइल पर अपना हाथ साफ कर दिया। हाथ पैर फूलना, डर से घबरा जाना। चोर के हाथ में बंदूक देखते ही मेरे हाथ पैर फूल गए। हाथों हाथ लेना, स्वागत करना। मेनका के प्रथम आने पर उसके माँ पिताजी ने उसे हाथों हाथ लिया, मतलब बहुत प्यार से स्वागत करना, पैम्पर करना। हाथ लगना, अचानक मिल जाना। रास्ते में चलते चलते मेरे हाथ सोने की चेन लग गई। सोने की चेन मतलब गोल्ड की चेन। तो बच्चों ये थी एक्सरसाइज ये वाली। और इसके बाद नेक्स्ट है भाषा की बात। हाथ और और हस्त एक ही शब्द के दो रूप हैं। हाथ और हस्त बच्चों हैंड को ही बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, एक ही शब्द के दो रूप हैं। नीचे दिए शब्दों में हस्त और हाथ छिपे हैं। शब्दों को पढ़कर बताओ कि हाथों का इनमें क्या काम है। जो बॉक्स में बच्चों ये शब्द दिए हैं इनको हम पढ़ेंगे और बताएँगे कि इनका हाथों में क्या काम है। हाथ घड़ी, हाथ घड़ी को हम अपनी कलाई पर बांधते हैं। हाथ घड़ी मतलब रिस्ट वॉच। हथौड़ा मीन्स हैमर, हथौड़े से हम किसी वस्तु को ठोकने का काम करते हैं। हस्तशिल्प, हाथ से बच्चों जो पत्थर पर हम लोग तराश के मतलब कार्विंग करके कोई डिज़ाइन बनाते हैं, नक्काशी करते हैं, उसको हस्तशिल्प कहते हैं। हस्तक्षेप, किसी दूसरे के काम में या बात में दखल देने को हस्तक्षेप करते हैं, मतलब इंटरफेरेंस करना।
निहत्था निहत्था मतलब बिना किसी शस्त्र के युद्ध में जाना। निहत्था मतलब हाथ में कुछ ना लिए, कुछ ना लेकर बिना हाथ में कुछ लिए हुए जाना, उसको कहते हैं निहत्था। हथकंडा हथकंडा मतलब किसी के विरुद्ध कोई साजिश या जाल रचना, कोई प्लानिंग प्लॉटिंग करना। हस्ताक्षर हस्ताक्षर मतलब दस्तखत यानी कि सिग्नेचर करना। हाथ करघा, हाथ से चलाने वाला करघा, कपड़े बुनने का मशीन यंत्र जैसे जिससे हम कपड़ा बुनते हैं। अब सेकंड जो प्रश्न है वो है, इस गीत में पर्वत, सीस, रास्ता, इंसा जैसे शब्दों का प्रयोग हुआ है, इन शब्दों के प्रचलित रूप लिखो। तो बच्चों जो ये शब्द हैं पर्वत, सीत, सीस, रास्ता, इंसा, ये जिसको इसको हम बोलते हैं खड़ी बोली, हिंदी में इसको बोलते हैं खड़ी बोली, मतलब देसी भाषा। तो इसका जो प्रचलित रूप यानी कि आजकल के मॉडर्न टाइम में हम जो इनको मॉडर्न जो प्रचलित रूप है इनका, नॉट मॉडर्न, मतलब जो एक हिंदी का, सही हिंदी का जो प्रचलित रूप है वो क्या है वो मैं आपको बताती हूँ। पर्वत मतलब पर्वत, पहाड़, माउंटेन। सीस मतलब सिर, माथा, हेड। रास्ता, रास्ता मतलब रास्ता, रोड, राह। इंसान, इंसान मतलब इंसान, मनुष्य। ठीक है बच्चों, तो बच्चों अब ये है पेज नंबर फोर्टी फाइव की एक्सरसाइज। अब पेज नंबर फोर्टी सिक्स देखेंगे हम। कल गैरों की खातिर की आज अपनी खातिर करना। इस वाक्य को गीत गीतकार इस प्रकार कहना चाहता है कि तुमने कल गैरों की खातिर मेहनत की, आज तुम अपनी खातिर करना। तो इस वाक्य में तुम करता है मतलब जो गीत की पंक्ति में छंद बनाए रखने के लिए हटा दिया गया है। उपयुक्त उपर्युक्त पंक्ति में रेखांकित शब्द अपनी का प्रयोग कर्ता तुम के लिए हो रहा है। ठीक है कि तुमने किया ना, अब तुम अपनी खातिर मतलब तुम्हारे लिए तुम्हारी अपनी खातिर करना। ठीक है, तो अपना का प्रयोग करता मतलब जो तुम है उसी के लिए ही हो रहा है, इसीलिए यह सर्वनाम है। ऐसे सर्वनाम जो अपने के बारे में बताएं उसे निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। वैसे तो बच्चों मैंने आपको सर्वनाम में आ, मतलब सब जितने भी सर्वनाम हैं वो मैंने आपको करवा दिए हैं। तो निज का अर्थ मतलब होता है अपना, ये मैंने आपको पहले भी बताया था, अपना होता है। निजवाचक सर्वनाम के तीन प्रकार होते हैं जो नीचे दिए वाक्यों में रेखांकित हैं। मैं अपने आप या आप घर चली जाऊंगी। बब्बन अपना काम खुद करता है। सुधा ने अपने लिए कुछ नहीं खरीदा है। ठीक है, तो बच्चों ये जो सर्वनाम है ये मैंने आपको वैसे ही वर्बली अभी बता दिया है, पर यहाँ पर मैं एक्सरसाइज में आपको ये अभी नहीं करा रही हूँ क्योंकि जो सर्वनाम है वो मैं आपको स्पेशली व्याकरण पार्ट में ही कराऊंगी। सो ये लेसन कंप्लीट होने के बाद, जैसे कि मैंने आपको इंट्रैक्शन में भी बताया था कि मैं ये लेसन कंप्लीट होने के बाद आपको एक वीडियो स्पेशली व्याकरण की ही भेजूंगी, जिसमें हम ये निजवाचक सर्वनाम और सर्वनाम की जितनी भी जितने भी तरह के सर्वनाम के भेद होते हैं वो हम उसके आगे की डेफिनेशंस पढ़ेंगे। तो ठीक है बच्चों, ये पेज नंबर फोर्टी सिक्स का जो बाकी की एक्सरसाइज है वो हम नहीं करेंगे, वो एक्टिविटी है वो हम कभी मिलकर करेंगे या उसके बारे में किसी इंटरेक्शन सेशन में बात करेंगे। तो जितनी एक्सरसाइज मैंने आपको जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पार्ट था वो मैंने आपको सारा करवा दिया है। इसको आप रिपीटेडली फोर फाइव टाइम सुनना, अच्छे से पहले समझना, फिर उसके बाद आप इसको अपनी क्लास वर्क और होमवर्क दोनों में करना और मुझे व्हाट्सएप पर भेजना। नेक्स्ट वीडियो में मैं नेक्स्ट नया पार्ट या व्याकरण का कुछ पार्ट लेकर आऊँगी। तो तब तक के लिए स्टे सेफ, धन्यवाद।